नमस्कार दोस्तों, Rekha Das ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ मेथी के साग को किस तरीके से आप क्लीन कर सकते हो उसी का वीडियो शेयर करूँगी। सर्दी का सीज़न शुरू हो चुका है और मार्केट में खूब सारे मेथी के साग आ रहे हैं और मेथी के पराठे हो या मेथी के साग हो, हम सभी को खाना बहुत ही अच्छा लगता है। और जितना इसे खाना अच्छा लगता है उतना ही सरदर्दी का काम होते हैं कि मेथी के पत्ते को एक एक करके हमें क्लीन करना। तो आज मैं वही टिप्स शेयर करूँगी कि कैसे आप आसान तरीके से मेथी के पत्ते को क्लीन कर सकते हो। तो चलिए बात को आगे ना बढ़ाते हुए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने मेथी के साग ले लिया है, जितना आपको चाहिए आप उतना यहाँ पे ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा साग ले लिया है। नॉर्मली क्या होता है, हम इस तरीके से पत्ते को अलग करते हैं इस तरीके से, और जो ख़राब पत्ते होते हैं उसे हम नहीं लेते हैं। और ऐसे हमें साग क्लीन करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो नॉर्मली तो साग हम इस तरीके से क्लीन करते हैं, लेकिन आज जो मैं टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो मेथी के साग के नीचे का भाग है इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से काट लेंगे। थोड़ा सा इस तरीके से हम झाड़ लेंगे, जो भी ख़राब पत्ते होगा वो नीचे की ओर आ जाएगा। देखिए साइड कर देंगे। अब हमें चाहिए, जैसे ये पत्ते हैं, यहाँ से जो ख़राब पत्ते होगा उसे हम इस तरीके से अलग कर लेंगे। अब हम यहाँ से जो ख़राब पत्ते होगा ना उसे हम अलग कर लेंगे। और हमें चाहिए इस तरीके से पूरी तलने वाला ये छन्नी, ये हमारे सभी के घर में नॉर्मली होता है। तो इस तरीके से हम डालेंगे और देखिए, और नीचे की ओर ऐसे खींचेंगे और इसका डंठल अलग हो जाएगा और पत्ते अलग। देखिए इस तरीके से आपका टाइम भी काफ़ी बच जाएगा। बस जो खराब पत्ते होगा उसे हम पहले अलग कर लेंगे। देखिए सिर्फ पत्ते पत्ते आपका इसमें रह जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं साग को पहले क्लीन कर लूँगी, उसके बाद हम साग को अच्छे से वॉश करेंगे और फिर हम साग को अपने जो सब्जी बनाना है या थेपला या पराठे उस हिसाब से हम काट लेंगे। तो मैं पहले इसी तरीके से सभी साग को क्लीन कर लेती हूँ। तो मैंने साग को क्लीन कर लिया है और आप देख सकते हो एक एक पत्ते इसका अच्छे से हमारा क्लीन हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा टिप्स आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आज का वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो नए कोई ऐसी टिप्स के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।